तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस प्लेटफॉर्म बच्चों मैं एक बात आपको क्लियर कह दूँ कोई कितना भी कहे कि सी सैट की तैयारी लास्ट दो या तीन महिने में अगर आप तैयार कर लोगे तो आप सी सैट पेपर को क्वालिफाई कर लोगे और आप आई एस ऑफिसर बनना तो दूर की बात है अगर आपने सी सैट पेपर को नहीं क्वालिफाई किया तो मेरे बच्चे आप आई एस बनना तो दूर आप मेंस भी ने लिख पाऊगे जिस प्रकार यूपी एसी का पैटर्न लास्ट पोर येर से जो चेंज हुआ है यह पैटर्न एससी बैंकिंग रेलवे के एकजाम से टूटली डिफरेंट है अगर आपके ब्रेन में ऐसा थॉट प्रोसेस चल रहा है कि मैं उस लेवल के कॉंटेंट को पढ़के अगर मैं यूपी एससी एकजाम के सी सैट को क्राप कर दूँगा तो आप भूल जाए आप से नहीं होने के बाद जो आपका प्यार मिला है जो आपका सयोग मिला है जो आपका समर्थन मिला है मैं आपके आगे मेरी हिंवत हार जाती है इन चीजों को देखते हुए इस प्लेटफरम पे मैं प्री ओफ्कोस्ट आपके लिए क्राश कोर्स 20 अफ नौमबर से दात को 9 पेम में स्टार किया तो मैं आप से कहना चाहर। रात को नाइन प्यम ये लिए लाइव क्लास ही देखना मत भूलना जो मेरे लाइव सेशन में खो गया समझो वो सी साट में कौलिफाई कर गया तो आप नाइन प्यम 28th of November को देखना बिल्कुल ना भूलना क्योंकि जिम्मेदारी एक ऐसी चीज़ है तो कभी किसी को दी नहीं जाती है केवल ली जाती है क्योंकि ये जिम्मेदारी मैं ने लिया है कि पिछले डेर साल से मैं सफर में मैं जो अकेला चला था केवल और केवल आपके सपोर्ट के व आपको free of cost जो बच्चे किसी भी कारण से कोर्स नहीं ले पाते हैं उनके लिए मैं सी साट का क्रैस को से जो ले रहा हूं जो ले रहा हूं उसके लिए तो कोई बात ही है आप लाइब जरूर देखना क्योंकि अगर आप में एक बार सी साट के त्यारी सही तरीके से कर लिया तो अगर आपके ब्रेन में थोड़ा सा अगर स्पेस क्रियेट हो रहा हो कि मैं नॉर्मल फैमिली से हूं मैं मेरा बैग्रॉंड बहुत वीक है सर मुझे कुछ ऐसी जॉब मिल जाए ताकि मेरा बैग्रॉंड या मेरी फैनेंसियल इस्तिती मेरे आर्थिक इस्तिती थोड़ा सा ठीक हो जाएगा तो अधर कॉम्परेटिटिव एक्जाम में भी आपको हेल्प होगा यहाँ पर मैंस रहनी कॉम्परेंसर जैसे इंगलिस पर सो अच्छे तरीके से हैं अगर आपके अंदर है मैंनत करने का हुनर तब जरूर बन सकते हैं UPSC टॉपर क्योंकि आपने देखा होगा इतने सारे प्लेटफॉर्म पर क्लास लेने के बाद मैं बहुत कोसिस करता था कि आपको मैं पढ़ाऊं लेकिन पढ़ा नहीं पाता लेकिन आपका सपोर्ट रहता था साथ रहता था पता नहीं कितने सारे बच्चे सेलेक्ट हैं इस साल ओल इंडिया रेंक 16 और 36 मेरे क्लास रूम इस CSAT के कोर्स से हाला कि पेड़ वैज के स्टूडियन थे लेकिन बहुत नहीं से बच्चे हैं जोने कोर्स नहीं लिया फिर को कौलिफाई करते हैं पता नहीं रोज मेरे पास वर्ट्सप पे मैसेज आते हैं कितने सारे एक्जाम में क्राक होते हैं अगर आप सिरियास हो तो आप जरूर इस एक्जाम को क्राक कर सकते हैं जोस और जुनून रहना चाहिए लाइव ही देखना लाइव ही देखना सब्सक्राइब करना दूसरों को भी शेयर करने